तो हेलो रेड में 5 यूजर आप सब डेट कर रहे होंगे औरियो अपडेट, पोट्रेड मोड, फेस, फेस अनलॉक या वोल्टी सपोर्ट तो दोस्तो फाइनली MIUI 10.1.3.0 का स्टेवल अपडेट रिलीज कर दिया गया है तो दोस्तो वो आपको कब तक मिलेगा, रिलीज डेट क्या है, और दोस्तो उसे क्या क्या फीचर आएंगे, मैं सब इसी वीडियो में बताऊंगा तो दोस्तो आपको ये वीडियो देखके बहुत ही ज़्यादा खुसी होगी तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता तो लाइक जरूर कर दिजेगा और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि आसे नियूज में लाता रहता हूं और एक डिवाइस के रिलेटिड तो दोस्तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजेगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो जैसा कि आप देख रहा हूंगे रेडमी 5 के लिए 10.1.3.0 निकल के आ चुका है अगर बात करें special ROM की तो दोस्तो यहाँ पे कोई भी लिंक नहीं दिया गया कि आप डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तो यहाँ पे जो highest update है वो है 10.1.2.0 जो आप में अभी install है दोस्तो तो बात करते हैं यह ROM आप में कब तक आएगा यह update आप में कब तक आएगा तो दोस्तो यह update आने में time लग सकता है क्योंकि मैं आपको पोरा confirm information देने वाला हूँ तो वीडियो का ending तक जरू देखेगा तो दोस्तो यह real में यह update आया है तो दोस्तो आप यह tutor का भी देख सकते हैं जिस पे कहा गया यह M.I.O.10 Redmi 5 में यह update आचुका है तो दोस्तो बात करते ही अभी तक आपको क्यों नहीं मिला है तो दोस्तो यह testing के लिए program निकाला गया है कल ही यह date देख सकते हैं 25 December है 24 December में यह आपको दिखाया गया था कि यह update आपको मिल जाएगा तो दोस्तो मुझे confirm करने में थोड़ा time लग गया तो उसके लिए sorry दोस्तो और बात करते हैं इस update में कब तक आएगा दोस्तो और क्या क्या फीचर आएगा तो दोस्तो इसमें आपको Oreo update मिलने वाला है दोस्तो इसका size बहुत ज़्यादा है देखिए आप देख सकते हैं 1.3 GB का यह update होने वाला है तो दोस्तो इसमें Oreo का update confirm है जैसा कि आप screenshot में भी देख सकते हैं OD लिखा है OD मतलब Oreo का update होता है दोस्तो और अगर आपको मैं screenshot दिखाऊं तो दोस्तो आप यहां से देख सकते हैं दोस्तो यह रहा दोस्तो आप देख सकते हैं वर्जन है Oreo का update है यह Redmi 5 यूजर के लिए है इसमें आपको Oreo का update यह बात करें तो Dual Volty मतलब Dual Volty support भी मिल जाएगा तो यह बहुत अच्छी बात है दोस्तो Redmi 5 के लिए Dual Volty और यह क्या कहते हैं Oreo का update भी roll out कर दिया गया है तो दोस्तो पहले तो यह news आ रहे थी कि Dual Volty support ही नहीं करेगा Redmi 5 user के लिए पर दोस्तो वो support में आ चुका है तो यह बहुत ही बड़ी good news है तो दोस्तो आप बात करते हैं यह update आपको कब तक मिल जाएगा तो दोस्तो आप जैसा कि जानते होंगे MI की यह policy है पहले यह new update आता है वो कुछी user को provide करता है अगर आपको भी यह update मिल गया तो नीचे comment जरू किजेगा कि मुझे update मिल गया है तो मेरे सारे user आपको देखके थोड़ा अच्छे mood में आ जाएंगे तो दोस्तो बात करते हैं कि यह update आपको कब तक मिलेगा तो दोस्तो आप जानते ही होंगे कि MI की जो policy है वो update देने मतलब कुछ दिन पहले वो roll out करती है जब वो confirm कर लेती है कि यह update में कुछ problem नहीं है जब 99% या कहें तो 98% यह result आता है कि इस update में कोई भी problem नहीं है सब यह roll out किया जाता है stable version के लिए तो दोस्तो stable version तो यह कुछ user को मिल रहा है तो उसी से यह leak हुआ है दोस्तो आप यह देख सकते हैं screen shot है दोस्तो जैसा कि आप बिखा सकता हूँ dual voltage सब कुछ आपको मिल जाएगा बात करते हैं अगर mi room में तो अभी तक यह release नहीं किया गया है दोस्तो इसमें जैसे release होता है मैं आपको download link भी provide कर दूँगा दोस्तो बात करते हैं कि यह update आपको कितने दिन में देखने मिल सकता है तो दोस्तो आज time देख सकते हैं 25 December है आपको यह January से पहले मिल जाएगा दोस्तो कि यह आपके लिए release कर दिया गया है stable में तो इसे आने में ज़्यादा time नहीं लगेगा दोस्तो यह बहुत ही जल्दी आपको मिल जाएगा तो दोस्तो अकर आपको जैसे ही मिलता है प्लीज कमेंट कीजेगा कि हमें यह update मिल चुका है तो दोस्तो आपको मैं date बता देना चाहता हूँ यह exact date होने वाली है January के पहले आपको मिल जाएगा तो दोस्तो यही यह news बतानी थी आपको अगर news पसंद आई है तो प्लीज मेरे चैनल को like और subscribe जरूर कीजेगा क्योंकि आपका एक like दोस्तो मुझे बहुत ज़्यादा motivate करता है तो please like और subscribe जरूर कीजेगा अगर आप मेरे कोई वीडियो देखते हैं तो आज के वीडियो में इत्ता है दो